हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल the MLT world में। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कॉजेज़ क्या होते हैं Low Basophils Count के। तो चलिए बिना देरी करे वीडियो को करते हैं स्टार्ट। आइए पहले जान लेते हैं कुछ बातें basophils के बारे में। ये जो बेसोफिल होता है ये एक तरह का वाइट ब्लड सेल होता है जो पार्ट होता है हमारे इम्यून सिस्टम का। ये जो बेसोफिल होता है ये पूरे वाइट ब्लड सेल्स में केवल एक परसेंट या उससे कम होता है और ये जो बेसोफिल होता है ये लार्जेस्ट टाइप का वाइट ब्लड सेल होता है। ये जो बेसोफिल होता है ये केवल ना ही प्रोवाइड करता है फ्रंट लाइन डिफेंस इन्फेक्शन के अगेंस्ट, बल्कि इन्वॉल्व होता है प्रोसेस में जैसे कि इन्फ्लेमेशन और एलर्जीज में, और प्रोटेक्ट करता है डिफेंस मैकेनिज्म की तरह हमारी बॉडी को। जो वाइट ब्लड सेल्स की कंपोजिशन है वो मेजर्ड होती है एक टेस्ट के ज़रिए और उस टेस्ट का नाम होता है वाइट ब्लड सेल काउंट, और जिसमें basophils का जो नॉर्मल लेवल आता है वो 0.5% से लेकर 1% तक होता है। और जो एक्चुअल नंबर होता है basophils का वो मेजर्ड होता है एक तरह के टेस्ट से और उस टेस्ट का नाम है एब्सोल्यूट basophil count, जिसे शॉर्ट में एबीसी भी कहा जाता है और उसको डिस्क्राइब किया जाता है क्यूबिक मिलीमीटर्स में। और एक नॉर्मल एब्सोल्यूट basophil count की नॉर्मल रेंज होती है 15 क्यूबिक मिलीमीटर से लेकर 50 क्यूबिक मिलीमीटर्स तक। और अब हमारे पास एक टर्म आती है basopenia, जिसका मतलब होता है Low basophil count, यानी कि जब 0.5% से basophil count का लेवल कम हो जाए तो उसको basopenia कहते हैं। और जब basopenia होता है तब एब्सोल्यूट बेसोफिल की काउंट की जो वैल्यू रहती है वो 15 क्यूबिक मिलीमीटर से कम रहती है। आइए अब हम जानते हैं कॉजेज़ क्या होते हैं Low Basophils Count के। Low basophil count का पहला कॉज है एक्यूट इन्फेक्शन। एक्यूट इन्फेक्शंस में आते हैं कॉमन कोल्ड या फिर किडनी इन्फेक्शन। अगर किडनी इन्फेक्शन नॉर्मल टाइम पर हील नहीं करे तो वो कॉज करता है Low basophil count को, यानी बेसोफिल का लेवल कम हो जाएगा। सेकंड कॉज है सीवियर एलर्जीज। कुछ एलर्जिक रिएक्शंस की वजह से भी basophils का जो काउंट रहता है वो कम हो जाता है और कॉज करता है basopenia को। तीसरा कॉज है हाइपरथायरॉयडिज्म। हाइपरथायरॉयडिज्म वो कंडीशन होती है जिसमें हमारी बॉडी प्रोड्यूस करती है टू मच थायराइड हार्मोन, जिसकी वजह से हमारी बॉडी प्रोसेस करती है और स्पीड अप करती है और basophils को वर्क हार्ड करना पड़ता है, जिसकी वजह से basophils का लेवल लो हो जाता है। चौथा कॉज है सर्टेन मेडिकेशंस एंड ट्रीटमेंट्स। लंबे समय से स्टेरॉयड का इस्तेमाल करने से भी basophils का लेवल कम हो जाता है।
और कुछ तरह के ट्रीटमेंट्स जैसे कि रेडिएशन और कीमोथेरेपी की वजह से जो basophils का प्रोडक्शन है वो रुक जाता है और उसकी वजह से जो basophils का काउंट है, लेवल है, वो लो हो जाता है। Thanks for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।